जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे suryakagochar की। suryakagochar जो 14 अप्रैल को मेष राशि में हो रहा है, उसके क्या परिणाम मिलेंगे कुंभ राशि वालों को, इसके बारे में चर्चा करेंगे। ये गोचर का राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। तो चलिए मित्रों, शुरू करते हैं suryakagochar की क्या परिणाम मिलेंगे कुंभ राशि वालों को, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सूर्य 14 अप्रैल 2022 को सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट पर मीन राशि से निकलकर अपनी उच्च राशि मेष राशि में गोचर करेंगे और ये सूर्य की उच्च राशि है, तो ये गोचर कई मायनों में बहुत अनुकूल रहने वाला है। सूर्य का मेष राशि में गोचर आपके कुंभ राशि वालों के लिए अच्छे परिणाम लेकर आ सकता है, क्योंकि कुंभ राशि से तीसरे भाव में गोचर होगा और उच्च राशि में होगा। तो इस समय जातक थोड़ा उत्साह, ऊर्जावान, आत्मविश्वास से भरे रहेंगे, साहसी रहेंगे, हर चुनौती का डटकर सामना करेंगे। हालांकि सूर्यदेव कुछ जातकों को इस दौरान कुछ अहंकारी भी बना सकते हैं, इसलिए इस बात की सावधानी रखें कि अपने में अहंकार ना आने दें, इस बात का ध्यान रखें। सूर्य का मेष राशि में गोचर होगा, जो कि अग्नि तत्व प्रधान राशि है। देखा जाए ये सूर्य का जो गोचर होगा सीधे तौर पे मानव शरीर को प्रभावित करता है, क्योंकि स्वास्थ्य को भी सूर्य से देखते हैं, तो ये महत्वपूर्ण गोचर है। और सिंह राशि के स्वामी हैं सूर्य, और जीवन में सभी प्रतिकूल घटना में लड़ने में जीवन शक्ति, ऊर्जा और अच्छी रोग प्रतिरोधक क्षमता सूर्य से ही मिलती है और शारीरिक चरित्र भी प्रदान करते हैं। ये मेष राशि में उच्च के होते हैं और तुला राशि में नीच के होते हैं और कुंभ राशि वालों के लिए सप्तम भाव के स्वामी हैं। तो इस दौरान आपके तीसरे भाव में जो गोचर होगा सूर्य का, छोटी यात्रा, साहस और पराक्रम का भाव तीसरे में विराजमान रहेंगे, वहां पर उच्च के होकर रहेंगे। तो इस समय पर आप अपने सभी लक्ष्यों और कार्यों को पूरा करने में सक्षम होंगे और आपका ये इस टाइम व्यापारिक जीवन, पेशेवर जीवन कहें तो ये समय होगा जब आप सबसे चुनौतीपूर्ण कार्यों के साथ भी अपने सभी कर्तव्यों को भली भांति पूरा कर पाएंगे, जिसमें आपका जोश और जुनून उसमें दिखेगा कार्यों को पूरा करने में। पहले के किए गए कोई निवेश में भी आपको लाभ देखने को मिल सकता है। ये गोचर आपके साथी और पार्टनर को भी भाग्य का साथ देने का कार्य करेगा। इसके अलावा निजी जीवन में आपको कुछ छोटी यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, जिससे आपका धन और समय थोड़ा खर्च होगा। तो पारिवारिक जीवन में घर की सभी सदस्यों के साथ इस समय आपके संबंध मधुर रहेंगे, परंतु छोटे भाई बहनों के साथ आप अहम के टकराव से बचें। स्वास्थ्य के लिहाज से आप कुछ स्वास्थ्य समस्याओं का सामना कर सकते हैं, इसलिए अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें।
और तीसरे भाव में गोचर होगा तो प्रेमी प्रेमिका से व्यर्थ के बाद विवादों से बचें। नवम भाव पर दृष्टि होगी तो भाग्य का साथ इस समय आपको मिलेगा। सप्तम भाव के स्वामी का गोचर होगा तो सप्तम भाव वैवाहिक संबंध भी आपके अच्छे रहेंगे, प्रेमी प्रेमिका के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। बस आपको अहम के टकराव से बचना है, चाहे आपका प्रेमी प्रेमिका हो, चाहे आपका जीवन साथी हो और चाहे आपका व्यापारिक पार्टनर ही क्यों न हो, आपको अहम के टकराव से इस समय बचकर चलना होगा, इस बात का ध्यान रखना होगा। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो वहाँ आपको फ़ायदा मिल सकता है, आपके बॉस के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। वैसे प्राइवेट नौकरी वालों के संबंध भी बॉस के साथ इस समय अच्छे रहेंगे, सहकर्मियों का साथ भी मिलेगा, आप अपने कार्यों को मेहनत के साथ पूरा करेंगे। अगर आपका कोई व्यापार कारोबार ऐसा है जो सरकारी क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, आप ठेकेदार हैं या सरकारी ऑफिसों में कोई ऐसा सामान सप्लाई करते हैं जो गवर्नमेंट से रिलेटेड है, तो आपको इस समय फ़ायदा देखने को मिलेगा। और अगर आपकी पेमेंट वगैरह रुकी हुई है तो प्रयास करें, इस समय आपको मिल सकती है। और जो लोग सरकारी नौकरी में हैं उनको इस समय लाभ देखने को मिल सकता है, उनकी उन्नति का समय है, उनको उन्नति हो सकती है। तो इस तरह के परिणाम देखने को मिलेंगे। और सूर्य भगवान को के लिए उपाय बता देते हैं। आप प्रतिदिन सूर्य को जल अर्पित करें, सबसे अच्छा उपाय है, तांबे के पात्र से करें। और रविवार वाले दिन गाय को गुड़ और रोटी खिलाएं, उससे भी आपको लाभ मिलेगा। और अगर रोटी नहीं खिला सकते हैं, खाली गुड़ भी खिलाएंगे तो भी लाभ मिलेगा, तो इससे आपको लाभ मिलेगा। तो मित्रों, आज मैंने आपसे सूर्य के गोचर से कुंभ राशि वालों पर इस गोचर के क्या प्रभाव पड़ सकते हैं, उसके क्या परिणाम हो सकते हैं, इसके बारे में कुछ चर्चा की। ये गोचर का राशिफल सामान्य राशिफल है, सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति और आपकी वर्तमान दशा और अंतर्दशा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति, इन सभी बातों पर बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।